अस्सलामुअलैकुम माय डियर स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है you all will be fine. So today your class work is first your day 70 hash 80 reading and explanation page 56। हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे आप फैंटेसी वर्ल्ड। फैंटेसी वर्ल्ड मैंने आपको बताया था, ख्वाबों की, ख्यालों की दुनिया। Do exercise C page 56 daily routine, वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये एक्सरसाइज ए है, as you read the poem, जैसे मैं आपको ये पोएम एक पढ़ाऊंगी उसके बाद ये क्वेश्चन है, what will the poet do in her fantasy world, what will the poet not do. ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये हम एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं, इसके बाद ये एक्सरसाइज ए है जो आपको याद करनी होगी। ओके स्टूडेंट्स, आप अच्छे बच्चे हैं, बहुत अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा इसका, क्योंकि जब आपका नेक्स्ट हैश आएगा तो उसमें मैं इस क्वेश्चन का आपसे रिव्यू लूँगी कॉपी में। तो आप ये बहुत अच्छे तरीके से याद कीजिएगा और अपनी ट्यूटर या मदर को इसका ट्यूशन की कॉपी में एज अ प्रैक्टिस के तौर पर टेस्ट दे दीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब हम आ जाते हैं book page number 56। So open book page number 56। So page number 56 सबने ओपन किया। ओके, सो अब स्टार्ट करेंगे आप फैंटेसी वर्ल्ड। फैंटेसी वर्ल्ड क्या? एक ख्याली दुनिया, ख्वाबों की दुनिया। What will the poet do in her fantasy world? क्या इसमें कह रहा है कि पोइट यानी शायर, जिसने ये पोएम लिखी, ठीक है, शायर अपनी ख्याली दुनिया में क्या करेगा, शायर अपनी ख्याली दुनिया में क्या करेगा। What will the poet not do, और क्या नहीं करेगा, ये हम पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, सो अब सब मेरे साथ पढ़िए। Up there amongst the clouds and suns. वापस पढ़ते हैं, up there amongst the clouds and sun, बादलों और धूपों के बीच में, ठीक है। With melons and peaches and lots of buns. वापस पढ़ेंगे, with melons and peaches and lots of bun. खरबूजों, आड़ू और बहुत से बनों के बीच। Where history books are out of date. Where history books are out of date. क्या इसमें बोल रहा है? जहाँ तारीख की किताबें पुरानी हैं, जहाँ हिस्ट्री बुक्स यानी तारीखों की किताबें पुरानी हैं। And no one goes to bed till late. And no one goes to bed till late. और क्या?
और देर तक कोई बिस्तर पर नहीं जाता है। और देर तक कोई बिस्तर पर नहीं जाता है। That's the land to which I will go. This is the short form of will. Okay, that's the land to which I will go. यही वो सरजमीन है जहां आप जाएंगे। Where you push a button, जहां आप एक बटन दबाएंगे, and down comes snow, और नीचे बर्फ पड़ती है। ठीक है, बहुत अच्छे से वर्ड टू वर्ड मैंने आपको ये समझाया। या शायर तो अपनी ख्याली दुनिया में है, देखो वो अपनी ख्याली दुनिया में है, क्लाउड्स के ऊपर है, बहुत सारे मेलन्स हैं, पीचेस है, सन है, क्लाउड्स है, और वो एक बटन पुश कर रहा है जिससे वो स्नो गिरा रहा है। लुक, ठीक है, this is इस फैंटेसी वर्ल्ड, ये इसकी फैंटेसी दुनिया है। सही है स्टूडेंट्स, आपको याद होगा कि हमने फैंटेसी में क्लास में भी बहुत सारे टॉपिक्स पर डिस्कस किया था। फिर आप लोग को एक अकॉर्डिंग टू, अ, थोड़ा सा मैंने आपको रिव्यू भी फैंटेसी पे दिया था। ठीक है, तो ये आप, ये फैंटेसी है पोइट की, fantasy world by China Williams. ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो आपको ये बहुत अच्छे से रीड करनी है और इसका एक्सरसाइज ए जो मॉडल वर्क में है आपको वो बहुत अच्छे तरीके से क्वेश्चन याद करना होगा। Okay, now this is your exercise C. What do you at different times of day? Write true sentences. Okay students, बहुत से लोग इसको सेंटेंसेस पढ़ते हैं, but the, uh, actual pronunciation is sentences, so that's why I am pronounce like, uh, this. If you pronounce sentences this is also correct. Okay, तो अब आपको डेली रूटीन ना, आप अब क्या करते हैं, दिन में कब उठते हैं, कैसे करते हैं, and we also use the form of verb, first form of verb, because जब हम कोई डेली रूटीन प्रेजेंट में हम बताते हैं ना, because ये तो हमारी चेंज होती नहीं है, तो ये तो हम डेली करते हैं, तो हम ये प्रेजेंट में लिखेंगे। तो I hope आपने फॉर्म्स ऑफ वर्ब याद किए होंगे। देखा आपने कि फॉर्म्स ऑफ वर्ब हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं, that's why मैं आपको कहती हूँ याद करो। तो अब इसको कॉपी में कैसे करना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको चैप्टर ऑफ फैंटेसी वर्ल्ड, ठीक है, ये काम कर, अ, टाइटल बनाना है आपका। लास्ट काम ये होगा जो हमने किया था, अ, लास्ट हैश में, वो बिहेविंग रूल्स का, वो आपका लास्ट होगा। इसके बाद हमारा न्यू चैप्टर शुरू हो रहा है। डेट और डेट काइंडली मेंशन ज़रूर कीजिएगा, मैंने ब्लैंक छोड़ी है बट आप ज़रूर मेंशन करेंगे कि आपका फॉर अब जैसे ये फ्राइडे वाले दिन है तो यहाँ फ्राइडे लिखेंगे एंड फ्राइडे को कौन सी डेट जा रही है। ओके स्टूडेंट्स, अब फिर आपको क्या करना है, फिर आपको डेट मेंशन करनी है। Exercise C unit four day seventy hash eighty C W daily routine की हेडिंग। मैंने आपको थोड़ी सी हेल्प कर दी है, इसके आगे आप खुद लिखेंगे ताकि आपको आइडिया हो जाए। I get up early at dash. अब मैंने यहाँ डैश के आप कितने बजे उठते हो वो टाइम लिख लीजिएगा। गेट अप मैं इतने बजे उठती हूँ, आई या उठता हूँ। I eat breakfast at dash, मैं इतने बजे ब्रेकफास्ट करता हूँ या करती हूँ, टाइमिंग लिख लीजिएगा। Then I ready for school, फिर मैं स्कूल के लिए रेडी होता हूँ या होती हूँ। Then I go to school, फिर मैं स्कूल जाता हूँ या जाती हूँ। Then I come back from school,
मुस्लिम से डेढ़ सौ में केस देना तो सवा लाख को बने। गलत बयानी दे लगे तो ना।
then I come back from school, फिर मैं स्कूल से वापस आती हूँ। After that I take a bath, फिर मैं नहाता हूँ या नहाती हूँ, क्योंकि ये डेली रूटीन है ना। इसके बाद आप क्या करते हो, फिर आप लंच करोगे, करते हो तो आप लिख लो then I take eat lunch, then I go tuition, then I come back, then I watch TV. इस तरीके से आप अपनी कंप्लीट कर लीजिएगा डेली रूटीन। ओके स्टूडेंट्स, इस पेज पर कंप्लीट कर लीजिएगा, एक पेज ही बनाइएगा, इससे ज़्यादा नहीं। और ये यकीनन आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। ठीक है, आप ये काम अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। अब हम आ जाते हैं इंडेक्स पर। इंडेक्स आपका है, आपका लिखेंगे 11 exercise C daily routine. Okay students, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। स्टूडेंट्स, आप ये देख लीजिए कि होमवर्क में आपका write your own daily routine in colour computer paper and present in your class. लेकिन अभी आप क्लास में नहीं हैं तो आपको ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको मैंने कॉपी में डेली रूटीन करवा दिया है, दिस इज़ इनफ। ठीक है, ये इनफ है। अब आपको ये चीज़ नहीं करनी है। जस्ट आपका होमवर्क में क्या जा रहा है ये क्वेश्चन लर्निंग पे, तो आप इस पे फोकस कीजिए और कॉपी वर्क जो मैंने आपको वीडियो के थ्रू बताया है वो काम कीजिए। Okay students.